Welcome to GlamWorldTalks. आज के इस वीडियो में हम तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। पहला तो आपको पता ही होगा कि एक दो दिन पहले salman khan के घर पे गोलियां चली थी, उसमें जो दो शूटर थे वो दोनों आज अरेस्ट हो गए हैं। तो इस केस के बारे में हम बात करेंगे कि आज जो दो शूटर अरेस्ट हुए हैं उनके नाम विकी गुप्ता और सागर पाल ये हैं। अगर इन दोनों के नाम कुछ और होते तो आप सोचिए कि आजकल जिसको कि कई सारे लोग गोदी मीडिया कहते हैं वो इस पूरे मामलों को क्या रंग दे देता, कैसे इसमें एक कम्युनल एंगल लेके आ जाता। हम आपको ये भी एक्सप्लेन करेंगे कि आखिर lawrence bisnoi जो कि एक गैंगस्टर है उसकी salman khan से क्या प्रॉब्लम है और वो 2018 से salman khan को क्यों धमकियां दिए जा रहा है। इसके बारे में भी हम आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे कि एक्चुअली ये पूरा मैटर है क्या और कैसे ये पूरा का पूरा मामला salman khan lawrence bisnoi ये स्टार्ट हुआ। दूसरा जो टॉपिक है जिसके बारे में हम आज बात करेंगे वो है chintu और ईशा के ब्रेकअप का। आपको पता है कि munawar faruqui ने पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था कि बिग बॉस से निकलने के चार महीने के अंदर इन दोनों का ब्रेकअप हो जाएगा, वैसा ही हो गया है। chintu और ईशा का ब्रेकअप हो गया है, ये अब कंफर्म है। तो हम इसके बारे में भी थोड़ी बात करेंगे। तीसरा जो है कि बिग बॉस OTT3 का जो कंफर्मेशन है उसके बारे में काफ़ी सारी बातें चल रही हैं। हमने एक ट्वीट किया था कि ये नहीं आने वाला है, उसके बाद कई सारे लोगों ने रिप्लाई किया कि नहीं बिग बॉस OTT3 आएगा क्योंकि इंडमॉल ने उस पर, एक Instagram पे पोस्ट किया है। इस बारे में भी हम आपको डिटेल देंगे जो कि जानकारी हमारे पास है। कई सारी जगह खबर चल रहा है कि सदाकत बिग बॉस OTT3 में जाने वाले हैं, इसके बारे में हम आपको डिटेल में इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं पहला salman khan वाले केस के बारे में। आपको पता है कि दो दिन पहले salman khan के घर पे चार से ज़्यादा बुलेट्स जो हैं, उनका गैलेक्सी अपार्टमेंट है, उसके दीवारों पे फर्स्ट फ्लोर पे उनके चार से ज़्यादा गोलियां जो हैं वो चलाई गई। हालांकि उस वक्त salman khan घर के अंदर नहीं थे और किसी को कोई फिजिकल डैमेज नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही ये खबर सामने आई काफ़ी ज़्यादा सनसनी फैल गई। लोग काफ़ी हक्के बक्के रह गए कि इतने पॉश एरिया में, इतनी हाई सिक्योरिटी वाले एरिया में, जो कि salman khan खुद काफ़ी हाई सिक्योरिटी में रहते हैं, एक वीआईपी आदमी हैं, उन पे ऐसे दिन दहाड़े आके कोई दो लोग गोली चला कर जाते हैं, तो इसकी काफ़ी ज़्यादा बज़ थी। और उसके बाद पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज वगैरह जब खंगाला तो उसमें दो जो शूटर थे उनके फोटोग्राफ्स वायरल हुए कि ये दो शूटर हैं जिन्होंने salman khan के घर पे शूटिंग किया है। इस मामले में हमें मुंबई क्राइम ब्रांच की तारीफ भी करनी पड़ेगी कि 48 घंटे के अंदर उन्होंने इन दोनों जो शूटर्स हैं इनको पकड़ लिया है और ये दोनों शूटर्स गुजरात के भुज से पकड़े गए हैं। इन दोनों शूटर्स का जो नाम है, एक का नाम विकी गुप्ता है, एक का नाम सागर पाल है। अब जरा आप सोचिए, यही विकी गुप्ता या सागर पाल की जगह इनका नाम कुछ और होता तो आज के दिन में जिसे ज़्यादातर लोग गोदी मीडिया कहते हैं वो इस पूरे के पूरे न्यूज़ को कैसे स्पिन करके एक अलग ही रंग इसको देने की कोशिश करता। जरा सोचिए कि ये दोनों के दोनों जो शूटर्स हैं ये अगर गुजरात की जगह पे किसी और स्टेट से पकड़े गए होते, बंगाल से पकड़े गए होते, तेलंगाना से पकड़े गए होते, कर्नाटक से पकड़े गए होते तो इस पे किस तरह की न्यूज़ बनाते जो सो कॉल्ड गोदी मीडिया है वो। पर एनीवे हम बहुत ज़्यादा कोई पॉलिटिकल कमेंट्री नहीं करना चाहते, बस हम आपको ये फूड फॉर थॉट के साथ छोड़ते हैं कि आप खुद से एक बार सोच के देखिएगा। आपको पता है कि जैसी ही ये खबर आई कि salman khan के घर पे गोलियां चली है, तो एक जो पंजाब के गैंगस्टर हैं lawrence bisnoi, उनके भाई जो कि यूएस में रहते हैं, उन्होंने क्लेम किया कि ये शूटिंग हमने करवाई है, lawrence bisnoi के गैंग ने ये शूटिंग करवाई है salman khan के ऊपर। अब इसमें आप में से कई सारे लोगों के माइंड में ये सवाल आएगा कि ये lawrence bisnoi है कौन और इसको salman khan से भाई प्रॉब्लम क्या है, ये क्यों salman khan को मारना चाहता है। तो आपको हम बता दें कि lawrence bisnoi पंजाब का रहने वाला, अभी फ़िलहाल वो जेल में है, जिनके ऊपर मर्डर, एक्सटॉर्शन कई सारे केसेस चल रहे हैं, एक पूरा गैंग चलाने का इनके ऊपर आरोप है। फ़िलहाल lawrence bisnoi की उम्र 31 इयर्स की है। lawrence bisnoi का नाम अचानक से बहुत ज़्यादा उछला जबकि lawrence bisnoi का एक फ्रेंड goldi brar हैं, उसने क्लेम किया कि उन्होंने सिद्धू मूसेवाले का मर्डर करवाया है और वहाँ पे lawrence bisnoi गैंग ने ही ये क्लेम किया कि हमने सिद्धू मूसेवाला का मर्डर करवाया है। उसके बाद इस गैंग ने और कई सारे लोगों को काफ़ी डेथ थ्रेट्स दिए, ऑनलाइन थ्रेट्स मिले, जिसमें पंजाबी सेलिब्रिटी गिप्पी ग्रेवाल भी शामिल है, उनको भी थ्रेट मिला था। अब मामला ये है, lawrence bisnoi को salman khan से प्रॉब्लम ये है कि आपको याद होगा कि 1998 में salman khan एक ब्लैक बक यानी कि काले हिरन के शिकार के केस में फंसे थे और ये जो ब्लैक बक जो काला हिरन है वो बिश्नोई समाज के जो लोग हैं वो लोग काफ़ी उसको होली मानते हैं, काफ़ी उसको पवित्र मानते हैं। ये पूरा का पूरा केस जो है जोधपुर के कोर्ट में चल रहा था और उसी समय जब lawrence bisnoi कैद में था और वो एक कोर्ट के हेयरिंग में उसको लाया जा रहा था, तभी उसने 2018 में ही कहा था कि हम salman khan को मारेंगे और जब हम मारेंगे तब सबको पता चल जाएगा कि salman khan को हमने मारा है। उसके बाद से salman khan को टाइम टाइम पर थ्रेट्स मिलते रहे हैं। 2022 में salman khan की जो सिक्योरिटी है वो बढ़ा दी गई थी, उनको गन लाइसेंस भी दिया गया, उन्होंने बुलेट प्रूफ कार भी खरीदा। इसके बाद अब ये सवाल हमारे पास आ जाता है कि जब आपके पास 2018 से थ्रेट्स है, 2022 से आपको थ्रेट असेसमेंट आपने किया, आपको पता था कि ये हमला हो सकता है, इसको लगातार salman khan को आपको थ्रेट्स मिल रहे हैं, आपने उनका सिक्योरिटी कवर भी बढ़ा दिया, फिर भी ये जो है बहुत बड़ा क्वेश्चन ऑर्डर मुंबई के महाराष्ट्र गवर्नमेंट के लॉ एंड ऑर्डर पे खड़ा करता है कि आपको ये सारे इनपुट होने के बावजूद आपको पता था कि डेथ थ्रेट्स मिल रहे हैं, आपको पता था कि lawrence bisnoi का जो गैंग है वो salman khan पे हमला करने वाला है, उसके बाद भी दिन दहाड़े दो लोग आते हैं और घर पे गोलियां चलाकर चले जाते हैं।
ये अपने आप में बहुत ही शॉकिंग है और ये एक अलार्मिंग क्वेश्चन रेज करता है मुंबई के लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के बारे में। जो ब्लैक बक यानी कि काले हिरन वाला केस था उसमें salman khan बरी हो गए थे। उसके बाद से lawrence bisnoi का ये कहना है कि salman khan जो है बिश्नोई समाज के मंदिर में जाके और वो हमसे माफ़ी मांगे, हमें कुछ और नहीं चाहिए। salman khan ये एक्सेप्ट करे कि हम मैंने मारा था काले हिरन को और इस चीज़ के लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ सारे बिश्नोई समाज से, मुझे माफ़ कर दिया जाए। अब ये डिमांड अपने आप में ऐसा है जिसको salman khan कभी फुलफिल नहीं कर सकते। अगर salman khan ने ऐसा नहीं किया है तो वो क्यों ही माफ़ी मांगे। अगर salman khan ने किया भी होता और उसके बाद वो बरी हो चुके हैं और अगर salman khan आके ऐसी माफ़ी मांगेंगे और ये एक्सेप्ट कर लेंगे तो इससे तो दो चीज़ें साबित होती है। एक कि कल को कोई भी आतंकवादी या कोई भी इस तरह से गैंगस्टर जो है आपको धमकी देगा और आप उसके अंदर झुकते रहो तो ये एक मैसेजिंग गलत जाता है। दूसरा कि अगर salman khan ये एक्सेप्ट कर लेते हैं कि उनको उन्होंने काले हिरन का शिकार किया था तो उसके बाद salman khan खुद फंस जाते हैं, वो जेल जाएंगे। तो ये दोनों ही रीज़न के कारण salman khan कभी माफ़ी नहीं मांग सकते। हमारे अकॉर्डिंगली किसी भी धमकी से, किसी के जान से मारने की धमकी का कारण किसी को माफ़ी मांगना भी नहीं चाहिए। ऐसे तो जितने भी और क्रिमिनल्स गैंगस्टर हैं उनको काफ़ी उनका मन बढ़ता रहेगा। वो लोग ये कहेंगे कि चलो किसी को भी एक थ्रेट कर दो और वहाँ से एक्सटॉर्ट करो, किसी से माफ़ी एक्सटॉर्ट करो, किसी से पैसे एक्सटॉर्ट करो। यहाँ पे जिम्मेदारी गवर्नमेंट की है कि कैसे एक आदमी जो कि ऑलरेडी जेल में है, lawrence bisnoi जेल से उसका इंटरव्यू भी आया था, जो आदमी ऑलरेडी जेल में है वो जेल से अपना पूरा का पूरा गैंग भी चला रहा है, वो जेल से इंटरव्यू भी दे देता है। तो ये सारी चीज़ों पे लगाम लगाना गवर्नमेंट का काम है। गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि वो कैसे देश के हर एक नागरिक को, चाहे वो salman khan जैसा सेलिब्रिटी हो या कोई छोटा आम नागरिक हो, कैसे उसको गुंडे से, गैंगस्टर से, क्रिमिनल से बचाया जाए और कैसे लोगों की जान की रक्षा की जाए। तो बस ये था salman khan का मैटर। इस पे हम चाहते थे कि थोड़ा डिटेल आपको बताएं कि आखिर मैटर क्या है, क्यों lawrence bisnoi जो है salman khan पे ये हमले करने की या धमकियां देते रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करते हैं आज के दूसरे टॉपिक की। chintu और isha malviya, इन दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। अगर आपने बिग बॉस 17 फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा कि एक कन्वर्सेशन था जिसमें कि अभिषेक कुमार और munawar faruqui आपस में बात कर रहे होते हैं। अभिषेक बोलता है कि 2 महीने के अंदर में बाहर निकलते ईशा इसको छोड़ देगी। munawar faruqui बोलता है कि नहीं, 4 महीने लगेंगे, 4 महीने के अंदर में, 2 महीने से ज़्यादा, 4 महीने के अंदर, लेकिन हाँ कंफर्म ये छोड़ देगी, क्योंकि बाहर स्टार्टिंग में तुरंत जाके छोड़ेगी तो लोग सवाल उठाएंगे, तो इसलिए 2 महीने से ज़्यादा थोड़ा लेके, लेकिन हाँ 4 महीने के अंदर में इनका ब्रेकअप हो जाएगा।
बाहर जाके दो महीने में ब्रेकअप है।
शर्त लगा रहा है।
हम्म, चार महीने।
munawar faruqui अपने बात पे एकदम सटीक साबित हुआ, उसका प्रेडिक्शन एकदम सही था। हो सकता है कि इन लोगों ने ब्रेकअप पहले कर लिया होगा, लेकिन इसको अनाउंस करने में या इनडायरेक्टली अनाउंस करने में लगभग तीन महीने का समय लग गया। isha malviya जो है घर से 21 जनवरी को इविक्ट हुई थी और 21 जनवरी से आज 16 तारीख है, लगभग लगभग दो महीने 25 दिन के अंदर ये खबर आ गई। isha malviya और chintu दोनों के दोनों एक दूसरे को Instagram पर अब फॉलो नहीं कर रहे हैं, दोनों के दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया। यानी कि लगभग तीन महीने में इन लोगों ने अपना ब्रेकअप डिक्लेयर कर दिया, दोनों ने एक दूसरे को फॉलो करना बंद कर दिया। हालांकि आपको याद होगा कुछ दिन पहले फरवरी में वैलेंटाइंस डे आया था, वैलेंटाइंस डे पे ये दोनों एक साथ मिले थे, एक साथ रोमांटिक पोस्ट भी शेयर किया था, लेकिन ये सारा का सारा कुछ दिखावा था और अब ये आपको कंफर्म हो गया है कि इन दोनों का ब्रेकअप हो चुका है और munawar faruqui फिर से अपने एक बात में सही साबित होता है। कुछ लोगों ने हमें कमेंट करके कहा कि इन दोनों का अफेयर था ही नहीं, ये लोग सब कुछ प्लान करके बिग बॉस में गए थे और प्लान करके वहाँ पर जो भी उन्होंने किया सब कुछ इनका स्क्रिप्टेड प्लान था। भाई अगर नहीं थे ये लोग गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड तो जिस तरह से एक कंबल में घुसते थे और एक दूसरे के अंदर घुसे होते थे, उस तरह का ऑन स्क्रीन अगर ये प्लान करके कर रहे थे तो भाई बहुत ही महान लोग हैं ये लोग, तो फिर हम क्या ही कह सकते हैं इसके बारे में। लेकिन हमें नहीं लगता कि ये प्लान करके था, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रहे होंगे, लेकिन ये है कि ईशा ने अब उसको chintu को तो छोड़ दिया है, ये कंफर्म है। chintu ने भी ईशा को छोड़ दिया है, इन दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया Instagram पे, ये एकदम कंफर्म बात है। अब फाइनली हम बात कर लेते हैं आज के तीसरे टॉपिक पे। आज का तीसरा टॉपिक है बिग बॉस OTT3। हमने आज ट्वीट किया था कि बिग बॉस OTT3 तो आ ही नहीं रहा है, कई जगह पे न्यूज़ चल रहा है कि munawar faruqui जो है वो दो वीक के लिए गेस्ट बन के जाने वाले हैं। कई जगह पे हमने न्यूज़ देखा कि sadakat khan जो है बिग बॉस OTT3 में जा रहा है। तो हमने, हमारा एक सोर्स है इंडमॉल में एक लड़की काम करती है, उससे बात किया था दो दिन पहले, तो उसने कहा था कि नहीं बिग बॉस OTT3 तो नहीं आएगा, डायरेक्ट 18 आएगा। उसके बाद कई सारे लोगों ने हमें स्क्रीनशॉट भेजा कि देखो इंडमॉल ने कल एक Instagram पे पोस्ट किया है कि आप लोग बिग बॉस OTT3 में किसको देखना चाहेंगे। फिर कई सारे लोगों ने हमें डीएम करके बताया कि देखो खबरी है वो भी अब अपनी बात से मुकर रहा है, वो कह रहा है कि बिग बॉस OTT3 जो है आएगा। देखिए हमारा जो भी इन्फॉर्मेशन होता है ऐसे किसी Instagram पोस्ट के बेसिस पे होता नहीं है, हम आपको कोई भी झूठी इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं। हमारी जो इन्फॉर्मेशन होती है हमारे सोर्सेज से होती है। हम अभी भी कह रहे हैं कि हमारे सोर्स ने यही बताया। उसके बाद जब हमने ये ट्वीट किया तो उसके बाद खबरी का भी फिर जो है उनका भी ट्वीट आ गया कि हाँ ये जो है एक रैंडम इसी तरह का Instagram पोस्ट हो सकता है, ऐसी कोई कंफर्मेशन नहीं है कि बिग बॉस OTT3 आएगा। तो अभी तक तो हमारे सोर्स ने यही कहा है। इन फ्यूचर अगर ऐसा कुछ होता है कि सच में OTT3 finalise हो जाता है और उसके कोई भी कंटेस्टेंट फाइनलाइज होते हैं तो हम आपको कंफर्म बताएंगे।
खबर ये भी चल रही है कि munawar के दोस्त sadakat khan कंफर्म हो गए हैं, वो बिग बॉस OTT3 जा रहे हैं। हमने इस बात के लिए डायरेक्ट सदाकत को भी मैसेज कर रखा है, अभी रिस्पॉन्स आया नहीं है। पर जितने और क्लोज लोगों से मेरी बात हो पाई है उन लोगों ने तो यही कहा है कि नहीं, ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं है, sadakat khan का अभी कुछ भी ऐसा फाइनलाइज नहीं है, उसको अप्रोच भी नहीं किया गया है। तो सदाकत के खुद के मुंह से भी कंफर्मेशन आ जाएगा शाम तक या कल तक हमारे पास, वो हम आपको कंफर्म बता देंगे। लेकिन अभी तक जो हमारा सोर्स है वो तो यही कह रहा है कि OTT3 नहीं आ रहा है। बट एनीवे ये तो फ्यूचर की बात है, अगर OTT3 आता है तो भी हमें पता चल जाएगा, हम आपको कंफर्मेशन बता देंगे। कौन-कौन कंटेस्टेंट जाने वाले हैं ये भी हमें पता चल जाएगा, हम आपको ये भी बता देंगे। सदाकत जा रहा है या नहीं, munawar faruqui as a guest जा रहा है या नहीं, ये सारी इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगी, तब हम आपको कंफर्मेशन के साथ बताएंगे। फिलहाल के लिए जो कंफर्मेशन है वो यही है कि सदाकत की तरफ से भी लोगों ने बोला है कि उसको कोई कॉन्टैक्ट नहीं किया गया है। munawar faruqui तो बिल्कुल भी एज ए गेस्ट वेस्ट नहीं जा रहा है। अगर होता भी है OTT3 तो munawar faruqui फर्स्ट डे, जैसे लास्ट ईयर OTT 2 जब आया था तो MC Stan as a winner वहाँ पर था, तो munawar faruqui as a winner वहाँ पे एक दिन के लिए हो सकता है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि ये, आ, होने वाला है। पर एनीवे जब भी जैसे भी जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आएगा हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो बस आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन, जो हमें तीन इन्फॉर्मेशन देने थे आपको। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.